Hello friends, welcome to Seema smart kitchen. आज हम बनाएंगे एक requested recipe soyabean kofta curry. चलिए बनाते हैं soyabean kofta curry.
Restaurant style soyabean kofta curry बनाने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर कीजिए। और अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है, न्यू अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए। ये है सोयाबीन कोफ्ता के इंग्रेडिएंट। ये सभी आपको आसानी से घर में मिल जाएंगे। सोयाबीन को अच्छे से वॉश कर लीजिए, फिर 5 से 6 घंटे के लिए इसे पानी में भिगा देना है। ये इस तरह का सॉफ्ट हो जाएगा। अब इसमें से हमें इस तरह दबा दबा के पूरा पानी निकाल देना है, इसमें पानी नहीं रहना चाहिए। साथ ही हमें एक उबला हुआ आलू भी लेना है। अच्छे से पानी निकाल लेने के बाद इसे ग्राइंडर में डाल लीजिए और उबले हुए आलू को भी ग्राइंडर में डाल लेना है। साथ ही इसमें हमें अदरक का टुकड़ा, 1 से 2 हरी मिर्च, थोड़ा सा जीरा, 2 से 3 लहसुन की कलियां ले लीजिए। इन सभी को मिला के अच्छे से ग्राइंड कर लीजिए। इसमें पानी नहीं डालना है, ऐसे ही ग्राइंड करना है। इसे खोल के मिलाते जाइए और ग्राइंड करते जाइए। देखिए ये इस तरह का ग्राइंड हो जाना चाहिए। देखिए एकदम स्मूथ हो गया है। अब इसमें ही डाल लीजिए बारीक कटा हुआ हरा धनिया, 4 से 5 चम्मच बेसन, धनिया, लाल मिर्च पाउडर, नमक, जीरा पाउडर और हल्दी पाउडर। इन सबको डाल के मिला लीजिए। और अगर आपको लग रहा है इसमें बेसन थोड़ा कम है तो आप 1 से 2 चम्मच और डाल लीजिए और मिला लीजिए। हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा के कोफ्ते तैयार करके रख लीजिए। उसके बाद ही ऑयल को गर्म होने रखिए। तेल गर्म हो जाने के बाद फ्लेम को लो टू मीडियम कर लेना है। कोफ्ते डालते जाने हैं और घुमा घुमा के तलते जाना है। कोफ्ते का साइज़ और शेप आप अपने पसंद के अनुसार रख सकते हैं। कोफ्ता किस साइज़ का है उस हिसाब से ही इसको तलने का टाइमिंग डिपेंड करेगा। मैंने जितने बड़े कोफ्ते बनाए हैं इसे तलने के लिए 3 मिनट लगे हैं। इसी तरह सभी कोफ्ते तलते जाइए और पेपर टॉवल पे निकालते जाइए। सभी कोफ्ते तल लेने के बाद कढ़ाई में 2 चम्मच तेल गर्म कर लीजिए। फ्लेम को लो टू मीडियम कर लीजिए। अब इसमें लौंग, काली मिर्च, दालचीनी, तेज़पत्ता, जीरा, जावित्री ये सभी चीज़ें डाल के भून लेना है। बड़ी इलायची और छोटी इलायची उसको थोड़ा सा तोड़ के डालिए। इन्हें थोड़ा सा भून लेने के बाद इसमें डाल दीजिए हरी मिर्च, लहसुन, अदरक और चॉप्ड किया हुआ प्याज। इन सभी चीज़ों को चलाते हुए हमें थोड़ा सा गोल्डन कलर होने तक का भून लेना है। ये इस कलर का हो जाना चाहिए। इसे भूनने में 4 से 5 मिनट लगेंगे।
प्याज और इन सभी मसालों को थोड़ा ठंडा होने दीजिए। ग्राइंडर में थोड़ा सा पानी डाल के अच्छे से स्मूथ ग्राइंड कर लीजिए। एक बाउल में हल्दी, धनिया, लाल मिर्च पाउडर और मिक्स मसाला लीजिए। मिक्स मसाला कैसे बनाना है इसकी रेसिपी ऑलरेडी चैनल पे है, आपको आई बटन पे और डिस्क्रिप्शन पे इसकी रेसिपी मिल जाएगी। इसमें खसखस, नारियल और पफ्ड चना दाल है। अब हम बनाएंगे सब्जी। सब्जी बनाने के लिए 3 से 4 चम्मच तेल गर्म कर लीजिए। तेल थोड़ा गर्म हो जाने के बाद इसमें डाल दीजिए कश्मीरी लाल मिर्च और ग्राइंड किया हुआ प्याज वाला मसाला। इन्हें अच्छे से भून लेना है। इसे भूनने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा क्योंकि ऑलरेडी सभी मसाले भुने हुए हैं। लाल मिर्च इस तरह से डालने से सब्जी का कलर या फिर कोफ्ते का कलर बहुत अच्छा आता है। इन्हें 2 से 3 मिनट भून लेने के बाद मिक्स किया हुआ मसाला डाल दीजिए और फिर से चला लीजिए। अब इन्हें भूनने में 2 से 3 मिनट और लगाना है और फिर इसमें डाल देना है गर्म किया हुआ पानी। किसी भी सब्जी में अगर आप गर्म किया हुआ पानी डालते हैं तो सब्जी की जो ग्रेवी है वो बहुत अच्छी आती है। आप अपने पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा पानी इसमें डाल सकते हैं। जैसे ही इसमें उबाल आ जाए कोफ्ते डाल दीजिए। कोफ्ते आपको तभी डालने हैं जब आपको इसे खाना है। खाने के जस्ट पहले ही इसमें कोफ्ते डालिए। लास्ट में इसमें डाल दीजिए नमक और आमचूर पाउडर। 1 मिनट इसे और गर्म कर लीजिए। फ्लेम को बंद कर दीजिए। गार्निश कीजिए हरे धनिए से और सर्व कीजिए। आप इसे ज़रूर बनाएं, ये बहुत ही tasty और आसान रेसिपी है। कोफ्ते बनाने के बाद अपने एक्सपीरियंस शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं एक न्यू रेसिपी के साथ। Thanks for watching. Bye bye.